शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। लॉकडाउन के दौरान शिव भोजन थाली ने उन लोगों को एक बड़ा सहारा दिया है जो ज़रूरतमंद है, गरीब है। nagpur विभाग में कुल दो लाख छब्बीस हजार दो सौ नब्बे नागरिकों को शिव भोजन थाली वितरित की गई है। शिव भोजन थाली परियोजना पिछले 26 जनवरी से राज्य में शुरू की गई है। मुश्किल श्रमिकों और जरूरतमंद नागरिकों के लिए भोजन केवल दस रुपए में उपलब्ध करवाया जाता है। राज्य में corona का बिगुल बज चुका है। इस पृष्ठभूमि के खिलाफ सरकार ने केवल पाँच रुपए में एक थाली प्रदान की है। nagpur डिवीजन में शिव भोजन थाली योजना 21 केंद्रों के माध्यम से कार्यान्वित की जा रही है। इन केंद्रों पर एक दिन में 11,900 शिव भोजन थाली वितरित करने का उद्देश्य है। अप्रैल के महीने में इस केंद्र के माध्यम से एक लाख पैंसठ हजार चौपन पट शिव भोजन थाली वितरित की गई है। अब तक एक लाख छत्तीस हजार सात सौ प्लेटों को औसत वितरित किया गया था। दैनिक औसत दिए गए औसत से अधिक प्लेटों को वितरित करके भूखों को खिलाने का काम कर रहे हैं। केंद्र के माध्यम से हो रहा है। रोजाना औसतन 12,800 प्लेटें बांटी जा रही है। शिव भोजन थाली योजना के तहत विभाग में दिए गए उद्देश्य के अनुसार nagpur शहर के छह केंद्रों को प्रतिदिन 3,750 थालियों का उद्देश्य दिया गया था। nagpur रूरल ट्रेन सेंटर 2,250 प्लेट्स वर्धा भंडारा के माध्यम से गोंदिया जिले के लिए औसतन 1,000, चंद्रपुर जिले के लिए 16 केंद्रों और गढ़चिरौली जिले के लिए 2000। इसका उद्देश्य 12 केंद्रों के माध्यम से 900 शिव खाद्य प्लेटों को वितरित करना है। शिव भोजन केंद्र के माध्यम से प्लेटों को समुदाय में और जरूरतमंद नागरिकों को वितरित किया जा रहा है जो तालाबंदी के दौरान फंस गए हैं। अधिकांश शिव भोजन थाली केंद्र गरीबों और जरूरतमंदों को सरकारी मेडिकल कॉलेजों, जिला अस्पतालों में उपलब्ध कराए गए हैं। अधिकांश केंद्र सेवा मूल्य बनाए रखते हैं। गरीब और जरूरतमंद नागरिकों को प्लेटों का मुफ्त वितरण शुरू किया गया है। अप्रैल माह में nagpur जिले में सड़सठ हजार छत्तीस, वर्धा जिले में बीस हजार उन्नीस, भंडारा जिले में बारह हजार बाईस, गोंदिया जिले में चौदह हजार पाँच और चंद्रपुर जिले में चौवालीस हजार तीन सौ छब्बीस है। गढ़चिरौली जिले में नौ हजार छह सौ प्लेटों को वितरित किया गया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।